नमस्कार मैं हूँ आपके साथ महात्वी चौधरी और आप देख रहे हैं लाइफ लगतार टेनिस टार सान्या मिर्जा और पाकिस्तानी क्रिकेटर शोईब मलिक के रिष्टों में दरार आने की बात सामनी आ रही है सान्या और शोईब मलिक की लव स्टोरी उन कहानियों में से है जिसने दोनों देशों में हल्चल मचा दी थी शादी के बक्त सान्या की देश भक्ती पर भी सवार उपने लगे थे वही इन दिनों सान्या मिर्जा एक बार फिर से काफी ज़्यादा चर्चाओं में आ गई है दरसल शोशल मीडिया पर सान्या मिर्जा और शोईब मलिक के अलग होने की खबरे सामी आ रही है इन तमाम अटकलों के बीच टेनिस स्टार सान्या मिर्जा ने अपने ओफिशल इंस्टेग्राम अकाउंट से एक पोस्ट साजा किया है जो इन सब बातों को पुक्ता करने में एहम भूमिकार निभा रहा है उन्होंने पोस्ट में लिखा है वेर डू ब्रोकन हाथ को तू फाइंड अल्ला यानि तूटे हुए दिल कहां जाते हैं खुदा को खोचने के लिए इसके साथ ही सान्या मिर्जा ने अपने बेटे इजहान मलिक के साथ एक प्यारी सी तस्वीर अपने इंस्टा अकाउंट पर शेयर की है इस तस्वीर को शेयर करते वे सान्या मिर्जा ने क्याप्शन में लिखा है वो पल जो मुझे सबसी मुश्किल दिनों में ले जाते हैं शोशल मीड़ा पर सान्या मिर्जा का ये पोस्ट आते ही जम कर वाइडल हो गया है साणिया मिर्जा एक तरफ शोशल मीडिया पड अपना दर्ड बया कर रही है तो वहीं दूसरी तरफ शोव मलेक ने हाल में ही बेटे इजहान के बढ़िले की तस्वीरे शेर की थी उन तस्वीरों में सान्या मौजूद तो है लेकिन सान्या ने अपने बेटे के जनम दिन की एक भी तस्वीर शेयर नहीं की है सान्या के इस आक्ट ने भी लोगों को सोचने पर मजबूट कर दिया है गौटलब है कि शोय मलेक और सान्या मिर्जा ने साल 2010 में थैदरबाद ने बेहद ही शाही अंदाज में शादी रचाई थी वहीं अब शादी के 12 साल बाद इस कपल के बिगरते रिष्टो को लेकर खबरी सामने आ रही है हाला कि इन खबरों में कितनी सच्चाई है ये तो आने वाले वक्त में ही पता चलेगा इस खबर में फिलहाल इतना ही तमाम अप्टेट्स के लिए देखते रहें लाइव लगतार नमस्कार